Good afternoon everyone, practice set number 863 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट चुनिंदा करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। केवल कल का दिन शेष है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए और पुराना रिवीजन कीजिए। देखिए, परसों दो चरणों में परीक्षा है UPPCS की, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और सेकंड मीटिंग में है ढाई से साढ़े चार। पहला पेपर है जीएस का, जिसमें से मेरिट बनेगी, डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे। दूसरे वाले में सौ प्रश्न आएंगे, सी सेट क्वालिफाइंग है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। कल एग्जाम हुआ था यूपीपीएससी लोअर PCS का मेंस, ठीक है, 2019 वाला। तो उसमें अगर कंप्यूटर के प्रश्नों को छोड़ दिया जाए तो सारे के सारे प्रश्न लगभग इस टेस्ट सीरीज से आए थे जो हमने आठ सौ तिरसठ तक पहुंचाई है, ठीक है। जिसने दिया होगा उसको पता होगा। तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा इन सभी टेस्ट, टेस्ट का अच्छे से, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कहाँ पर दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल बनाया गया है? डेनमार्क, जर्मनी, फ्रांस या इनमें से कोई नहीं। दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल बनाया गया है ये डेनमार्क में। कितना ऊंचा है? इक्कीस दशमलव एक छः मीटर। तो जुलाई 2021 में डेनमार्क में दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल, ठीक है, जनवरी रेत का महल जो है जुलाई 2021 में बनाया गया। कितना ऊंचा है? इक्कीस दशमलव एक छः मीटर। और जर्मनी में 2019 में बनाए गए रेत के महल से ये तीन दशमलव पाँच मीटर लंबा है। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2019 में भारत का कौन सा स्थान है? कौन निकालता है इसको, ये भी पूछ सकते हैं। जर्मन वॉच निकालती है, सातवां स्थान है। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण थिंक टैंक जर्मन वॉच ने वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 यानी ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 जारी किया। इस सूचकांक का ये कौन सा संस्करण था? सोलहवां संस्करण था। हर साल प्रकाशित होता है ये। और भारत ने पिछले वर्ष की तुलना में अपनी रैंकिंग में सुधार किया है। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में भारत है सातवें स्थान पर, जबकि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में भारत था पाँचवें स्थान पर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। हाल ही में बहराइच जिले में, उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले में सरयू नदी के किनारे वन्य जीव अधिनियम के तहत संरक्षित कछुओं की दुर्लभ कुर्म प्रजाति पाई गई है। सरयू नदी के कछुओं की विभिन्न प्रजातियों की पहचान एवं संरक्षण पर वर्ष 2008 से turtle survival Reliance India agency काम कर रही है। यहाँ सरयू नदी ही याद रखिएगा, ठीक है, कुछ भी घुमा फिरा सकता है एग्जामिनर, गंगा नदी। बाकी करेक्ट है फिलहाल दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर। और सी है इसका आंसर, गंगा कर सकता है, चंबल कर सकता है, गोमती कर सकता है। नंबर फोर पर आ जाइए। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चीन को मलेरिया मुक्त कब घोषित किया? कब घोषित किया है? 2021 में ही घोषित किया है। कब? 30 जून 2021। तो 30 जून 2021 को डब्ल्यू एच ओ ने चीन को मलेरिया मुक्त घोषित किया।
पांचवा प्रश्न है, केंद्र सरकार में, केंद्र सरकार ने भारत में मूर्त विरासत को संरक्षण तथा अनुसंधान करने के लिए निम्नलिखित में से कहाँ पर एक विश्व स्तरीय भारतीय विरासत संस्थान की स्थापना करने का निर्णय लिया है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये स्थान जो है उत्तर प्रदेश का है, उत्तर प्रदेश के नोएडा में। तो केंद्र सरकार ने भारत में मूर्ति विरासत को संरक्षण तथा अनुसंधान करने के लिए उत्तर प्रदेश के नोएडा में एक विश्व स्तरीय भारतीय विरासत संस्थान की स्थापना करने का निर्णय लिया है। नंबर सिक्स पर आ जाइए, भारतीय मौसम विभाग देश के पहले आंधी तूफान अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहाँ करेगा? मध्य प्रदेश में नहीं करेगा तो भोपाल एलिमिनेट कर दीजिए, उत्तर प्रदेश में नहीं है तो नोएडा हटा दीजिए, तमिलनाडु में नहीं है तो चेन्नई हटा दीजिए, उड़ीसा के बालासोर में, ऑप्शन नंबर ए। तो उड़ीसा के बालासोर में भारतीय मौसम विभाग देश के पहले आंधी तूफान अनुसंधान केंद्र यानी थंडरस्टॉर्म रिसर्च सेंटर की स्थापना करेगा। शत्रुंजय पहाड़ियाँ हाल ही में चर्चा में रहीं, कहाँ पर स्थित हैं ये और क्यों चर्चा में रहीं? पहली बात तो ये गुजरात में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो हाल ही में गुजरात के भावनगर डिस्ट्रिक्ट में स्थित शत्रुंजय हिल्स आरक्षित वन क्षेत्र में आग लग गई, जिसके कारण ये चर्चा में रहा और यह क्षेत्र जो है एशियाई शेरों का निवास स्थान है। शत्रुंजय पहाड़ियाँ जैन समुदाय की पवित्र पहाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए, हाल ही में वैज्ञानिकों ने मिल्की वे गैलेक्सी में सौरमंडल के सबसे करीबी व सबसे छोटे ब्लैक होल की खोज की है। इस ब्लैक होल का नाम यूनिकॉर्न रखा है। यह ब्लैक होल सूर्य के द्रव्यमान का लगभग तीन गुना है तथा पृथ्वी से लगभग एक हज़ार पाँच सौ प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। यूनिकॉर्न करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट और सी है इसका आंसर। अधिकतर दोनों स्टेटमेंट कराए करेक्ट इसलिए ही कराए जाते हैं ताकि उन्हें आप याद रख सकें। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? यह प्रश्न कल लोअर PCS मेंस में पूछा था और इसका उत्तर है उत्तराखंड, उत्तराखंड के देहरादून के चकराता में। तो उत्तराखंड राज्य की राजधानी देहरादून के चकराता शहर में भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन किया गया, जिसमें लाइकेन, कवक और फर्न की लगभग पचास प्रजातियां पाई जाएंगी। और इस प्रश्न पे हमने तीन से चार बार पहले भी चर्चा कर चुके हैं। दसवां प्रश्न है, हाल ही में संपन्न हुए विंबलडन चैंपियनशिप 2021 में महिला वर्ग में विजेता हुई कौन? ये जीता है, देखिए चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विंबलडन, यूएस, ठीक है, चारों का मेल में याद रखिएगा और फीमेल में भी याद रखिएगा। एशले बार्टी ने जीता है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर।
तो 28 जून से 11 जुलाई 2021 के बीच विंबलडन चैंपियनशिप, जो एक टेनिस टूर्नामेंट की प्रतियोगिता है, 2021 संपन्न हुई। चौंतीसवां संस्करण था इसका, एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीसवां संस्करण था इसका। इसमें महिला एकल की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की एस्ले बार्टी विजेता रहीं और उप विजेता रहीं चेक गणराज्य की कैरोलिना प्लिस्कोवा। और मेल में जोकोविच हैं शुरू के तीन में, ठीक है, यूएस को छोड़कर, मतलब ऑस्ट्रेलियन उन्होंने जीता, फ्रेंच उन्होंने जीता, विंबलडन उन्होंने जीता। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट एक बार फिर से। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ द्वारा आयोजित फ्रेंच ओपन 2021 का आयोजन 30 मई से 30 जून के बीच फ्रांस के पेरिस में किया गया और फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट में ग्रीस के स्टेफानोस सित्सिपास पुरुष एकल में उप विजेता रहे। बताइए, फ्रेंच ओपन 2021 की बात हो रही है, बिल्कुल उपविजेता रहे स्टेनाफोस स्टेफानोस स्टेफानोस सित्सिपास। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, ठीक है। तो फ्रेंच ओपन 2021 में पुरुष एकल में सर्बिया के नोवाक जोकोविच रहे विजेता और ग्री सर्बिया के नोवाक जोकोविच विजेता रहे और ग्रीस के स्टेफानोस सित्सिपास उप विजेता रहे, ठीक है, सही है, हो गया। विजेता कौन है? नोवाक जोकोविच सर्बिया के, और उपविजेता हैं ग्रीस के स्टेफानोस सित्सिपास। और महिला एकल की बात करें तो चेक गणराज्य की हैं बारबोरा क्रेजसिकोवा विजेता रहीं। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, वर्ष 2020 का नोबेल शांति पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की स्थापना 2001 में हुई थी। देखिए, एक तो हाल ही का इससे पहले ही हो गई थी, ठीक है, 1961 में हुई थी, गलत अब दूसरा वाला स्टेटमेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, केवल एक। तो दो सही नहीं है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को प्रभावित क्षेत्रों में भुखमरी से लड़ने और शांति कायम करने के लिए जुड़े सराहनीय सराहनीय कार्यों के लिए नोबेल शांति पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की स्थापना हुई थी 1961 में, न कि 2001 में। स्वदेश दर्शन योजना को कब प्रारंभ किया गया? ये योजनाओं की सन भी पूछ लेता है पीसीएस में और पुरानी तक की पूछ लेता है 2020, 19, मतलब 2000, सन 2000, 2001, 1999।
और 2015 में इसका आंसर है स्वदेश दर्शन योजना 2015 की है। तो जनवरी 2015 में पर्यटन मंत्रालय के द्वारा स्वदेश दर्शन योजना का शुभारंभ किया गया। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है पर्यटन क्षमता को बढ़ाने के लिए सुनियोजित और प्राथमिक ढंग से परिपथ का विकास करना और इस योजना के तहत अब तक पंद्रह परिपथों को चिन्हित किया जा चुका है। कितने? पंद्रह परिपथ। स्वदेश दर्शन योजना जनवरी 2015 में पर्यटन मंत्रालय ने। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या से चित्रकूट के बीच कितने स्थानों पर रामबन बनाने की योजना बनाई गई है या तैयार की गई है? कितने? आठ स्थानों पर। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या से चित्रकूट के बीच आठ स्थानों पर रामबन बनाने की योजना तैयार की गई है। रामबन के रूप में उन स्थलों को विकसित किया जाएगा जहां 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 वन गमन के दौरान भगवान राम ठहरे थे। इन वनों के जरिए इस पथ पर आने वाले श्रद्धालुओं को त्रेता युग का एहसास कराया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आज निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या और लखनऊ के बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर का रामायण संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र बनाने की रूपरेखा तैयार की गई है और इसको राम सनेही घाट नामक स्थान पर बनाया जाएगा। राम सनेही घाट करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, ये सी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या और लखनऊ के बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रामायण संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र बनाने की रूपरेखा तैयार की गई। इसे बनाने के लिए राम स्नेही घाट को चिन्हित किया गया है और राम स्नेही घाट नामक स्थान लखनऊ अयोध्या राजमार्ग पर लखनऊ से लगभग चौवन किलोमीटर और अयोध्या से लगभग चौंसठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। ओसिरिस रेक्स जो हमने टेस्ट सीरीज़ में कई बार दसियों बार चर्चा की होगी, कल लोअर PCS मेंस में पूछा गया था। ये है क्या? ये संयुक्त राज्य अमेरिका का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन है, चीन का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन है, दक्षिण कोरिया का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन है, या इसरो का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन है ओसिरिस रेक्स। ना इसरो का, ना दक्षिण कोरिया, ना चीन का, यह है संयुक्त राज्य अमेरिका का, मतलब यूएसए का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन। ठीक है, क्षुद्रग्रह का नाम अगर बेन्नू आपको याद आ रहा हो तो क्षुद्रग्रह बेन्नू।
तो ओसिरिस रेक्स संयुक्त राज्य अमेरिका का पहला क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन है। सैंपल रिटर्न मिशन है जिसका उद्देश्य है वैज्ञानिक अध्ययन के लिए क्षुद्रग्रह से प्राचीन अनछुए नमूनों को इकट्ठा करके पृथ्वी पर वापस लाना। देखिए, नासा ने ओसिरिस रेक्स अंतरिक्ष यान, हाल ही में नासा के ओसिरिस रेक्स अंतरिक्ष यान ने क्षुद्रग्रह वेन्नू यानी एस्टेरॉयड वेन्नू से पृथ्वी पर वापसी के लिए अपनी दो वर्षीय लंबी यात्रा जो है वो शुरू कर दिया, इसलिए न्यूज़ में था ये काफ़ी समय से। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। निसार भी कल के पेपर में आया था, हमने कई बार चर्चा करी है इस पर, लोअर पीसीएस में मेंस में पूछा गया था। निसार क्या है? नासा और रूस का संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है। नासा और इसरो का संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है। नासा और यूरोपीय स्पेस एजेंसी का संयुक्त शुक्र अवलोकन मिशन है, या नासा और चीन का संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है। पहली बात तो ये पृथ्वी अवलोकन मिशन है, तो शुक्र अवलोकन जहाँ लिखा है उसको एलिमिनेट कर दीजिए। फिर चीन से इसका कोई संबंध नहीं है, इसका संबंध है नासा और इसरो से, तो रूस को हटा दीजिए। यूरोपीय स्पेस एजेंसी को एलिमिनेट तो पहले ही हो गई है वो शुक्र अवलोकन के कारण, तो बी सही हो जाएगा इसका, नासा और इसरो का संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है ये। कल के पेपर में तो पूछा गया था कि है क्या ये, पनडुब्बी है क्या है, ठीक है, तो ये दो तीन चीज़ें इससे जुड़ी याद रखिए। देखिए, राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष प्रशासन यानी National Aeronautics and Space Administration NASA और Indian Space Research Organisation ISRO भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन संयुक्त रूप से निसार नामक एसयूवी के आकार के उपग्रह को विकसित करने हेतु कार्य कर रहे हैं, दोनों के दोनों, नासा और अमेरिका, हाँ, नासा और भारत। देखिए, यह उपग्रह एक टेनिस कोर्ट के लगभग आधे क्षेत्र में जीरो दशमलव चार इंच से भी छोटी किसी वस्तु की गतिविधि का अवलोकन करने में सक्षम है, ये जो उपग्रह होगा। और इस उपग्रह को वर्ष 2022 में इम्पोर्टेंट है कि आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से एक ध्रुवीय कक्षा में लॉन्च किया जाएगा। तो कब लॉन्च किया जाएगा, डेट भी पूछ सकते हैं, 2022 में आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। भारत और एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ बनेगा? प्रयागराज, इलाहाबाद में नहीं, हरिद्वार में नहीं, भुवनेश्वर में नहीं, ये बनेगा पटना में। पटना विश्वविद्यालय परिसर गंगा के निकट। तो भारत और एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र पटना विश्वविद्यालय के परिसर में गंगा तट पर बनेगा। विशेषज्ञों की टीमों द्वारा गंगा नदी में वर्ष 2018-19 में किए गए एक सर्वेक्षण के दौरान लगभग 1455 डॉल्फिन देखी गई। और गंगा की जो डॉल्फिन है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है, जैसा आपको पता हो, लेकिन अक्सर अवैध शिकार का शिकार हो जाती हैं ये।
गंगा में डॉल्फिन की उपस्थिति एक स्वस्थ पारिस्थितिक तंत्र का संकेत देती है, क्योंकि डॉल्फिन कम से कम पाँच फीट से आठ फीट गहरे पानी में रहती है। डॉल्फिन के बारे में यदि थोड़ा और जाने हम तो गंगा की डॉल्फिन को एक लुप्त प्राय जलीय जानवर घोषित किया गया है और यह दुनिया की चार मीठे पानी की डॉल्फिन प्रजातियों में से एक है। अन्य तीन की हम बात करेंगे तो यांगटीसी नदी में पाई जाती है, पाकिस्तान की सिंधु नदी में पाई जाती है, पाकिस्तान में सिंधु नदी में पाई जाती है और विश्व स्तर पर अमेजन नदी में भी पाई जाती है। यह है छोटू प्लेटिपस। प्रश्न क्या है इससे रिलेटेड? प्लेटिपस के लिए विश्व का पहला अभ्यारण्य किस देश में स्थापित किया जाएगा? इसको डकबिल प्लेटिपस भी बोलते हैं। बत्तख चोंच के आकार का प्लेटिपस, देखिए बत्तख के जैसी चोंच है इसकी। ऑस्ट्रेलिया में बनेगा इसका पहला अभ्यारण्य। तो ऑस्ट्रेलियाई संरक्षणवादियों ने प्लेटिपस के लिए विश्व का पहला अभ्यारण्य बनाने की योजना बनाई है ऑस्ट्रेलिया में। इसका उद्देश्य क्या है? प्लेटिपस के प्रजनन एवं पुनर्वास को बढ़ावा देना, क्योंकि जलवायु परिवर्तन के कारण यह लगभग विलुप्ति की कगार पर है। योजना के अनुसार वर्ष 2022 तक सिडनी से तीन सौ इक्यानवे इक्यानवे किलोमीटर की दूरी पर यह केंद्र स्थापित किया जाएगा और इस केंद्र में कुल पैंसठ प्लेटिपस मौजूद होंगे। प्लेटिपस की बात करें इसके स्टेटस की आईयूसीएन में, तो इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में निकट संकटग्रस्त श्रेणी में जो है रखा गया है, near threat. Question number twenty पर आज अंतिम प्रश्न है, बीस प्रश्न ऐड किए थे इसमें। नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य यानी एसडीजी भारत सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस जारी किया। इस सूचकांक में निम्नलिखित में से किन राज्यों का समूह निचले पायदान पर है? निचले पायदान पर टॉप पर कौन है? केरला। और निचले पायदान पर कौन है? तो केरल तो हो नहीं सकता, केरल के साथ एलिमिनेट कर दीजिए। बिहार है, ठीक है, छत्तीसगढ़ है और असम है। तेलंगाना नहीं है तो सी कट जाएगा, राजस्थान नहीं है, ए और मध्य प्रदेश नहीं है तो ए कट जाएगा। तो हाल ही में नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य यानी एसडीजी भारत सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस जारी किया। इसके जरिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा लक्षित सतत विकास लक्ष्य 2030 को हासिल करने की दिशा में भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति की निगरानी की जाती है। और लगातार इस सूचकांक में तीसरे साल भारत का जो केरल राज्य है वो टॉप पर है, जबकि बिहार, झारखंड और असम की बात करें तो ये निचले पायदान पर है। तो बीस प्रश्न थे, कुछ चुनिंदा, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।